नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम सामाजिक विज्ञान के 15 VVI objective question बताने वाले हैं। इस वीडियो को लास्ट तक देखकर आप लोग इन सभी प्रश्नों को याद कर लो। इनमें से बहुत ऐसे प्रश्न हैं जो कई बार पूछा जा चुका है और बहुत ऐसे प्रश्न हैं जो इस बार के बोर्ड परीक्षा में कंफर्म पूछे जाएंगे। तो वीडियो को बिना सोचे समझे अंत तक देखो और एक एक प्रश्न को याद करो, ठीक है। तो चलिए हम वीडियो को शुरुआत करते हैं। 28 नंबर प्रश्न है, सुनामी का प्रमुख कारण क्या है? सुनामी का प्रमुख कारण क्या है? तो याद रखना इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, समुद्र में भूकंप का आना सुनामी का प्रमुख कारण है, ठीक है। 28 का ए नंबर आंसर होगा। और दूसरा 29 नंबर क्वेश्चन है, नदियों में बाढ़ आने का प्रमुख कारण क्या है? सुनामी का प्रमुख कारण यहाँ पर पूछा गया था और इसमें पूछा गया है नदियों में बाढ़ आने का प्रमुख कारण क्या है? तो जल की अधिकता, इसका भी आंसर ए नंबर ही होगा। जल की अधिकता के कारण ही नदियों में बाढ़ आने आता है, ठीक है, मतलब कि यह प्रमुख कारण है, ठीक है, याद रखना। अगला क्वेश्चन है 30 नंबर दोस्तों, बिहार का कौन सा क्षेत्र बाढ़ग्रस्त है? बिहार का कौन सा क्षेत्र बाढ़ग्रस्त है? तो 30 का आपका आंसर होगा डी नंबर, उत्तरी बिहार। उत्तरी बिहार सबसे ज़्यादा बाढ़ग्रस्त है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, बिहार में कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का फैलाव है? बिहार में कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का फैलाव है? तो 21% यानी कि 21 आपका आंसर सी नंबर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, यूरेनियम का प्रमुख उत्पादक स्थल है। यूरेनियम का प्रमुख उत्पादक स्थल क्या है? तो याद रखना जादूगोड़ा। आंसर क्या होगा? सी नंबर मौजूद आपका आंसर हो जाएगा जादूगोड़ा, ठीक है। दोस्तों अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो। अगर इस बार के मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में आपको अच्छे मार्क्स लाना है तो इस चैनल पर आपको बने रहना पड़ेगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको बहुत ही अच्छे तरीके से हर सब्जेक्ट का तैयारी किया जाता है। साथ में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको वही दिया जाता है जो पूछने की गारंटी रहती है, ठीक है। 33 नंबर प्रश्न है, भारत में औरतों के लिए आरक्षण की व्यवस्था है। भारत में औरतों के लिए आरक्षण की व्यवस्था है, तो यहाँ पर 33 का आंसर आपका क्या हो जाएगा? डी नंबर हो जाएगा, पंचायती राज संस्था है, ठीक है। पंचायती राज संस्था हो आपका आंसर आपका डी नंबर होगा। अगला क्वेश्चन है, लोकतंत्र जनता का, जनता के द्वारा तथा जनता के लिए शासन है, यह कथन किसका है? याद रखना यह कथन अमेर-, अमेरिका के एक विद्वा-, विद्वान व्यक्ति अब्राहम लिंकन का है। और अब्राहम लिंकन एक साधारण आदमी नहीं थे, बल्कि यह अपने बलबूते पर अमेरिका के राष्ट्रपति भी बने थे। जैसे कर्पूरी ठाकुर हो गए, बिहार के जो मुख्यमंत्री बने थे, और यहाँ पर अब्राहम लिंकन हो गए, और वहाँ पर भीमराव अंबेडकर हो गए जो सभा के, अ, मालिक बने, ठीक है। तो याद रखना इन सभी मतलब कि व्यक्तियों को आप लोग याद रखना, क्योंकि ये काफ़ी और अच्छे व्यक्ति थे और महान व्यक्ति थे, ठीक है। आंसर इसका बी नंबर होगा।
अगला क्वेश्चन है, भारत का वित्तीय वर्ष कहा जाता है। हमारे भारत देश में वित्तीय वर्ष हम लोग किसको कहते हैं? तो पैंतीस का आंसर होगा आपका सी नंबर, एक अप्रैल से, सॉरी दोस्तों क्या होगा, एक अप्रैल से इकतीस मार्च। आंसर क्या होगा आपका सी नंबर हो जाएगा, बिल्कुल सही, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सोने के आभूषण की विशेषता की पहचान के लिए किस चिन्ह से होता है? किस चिन्ह से होता है? तो हाल मार्क, देखिएगा यहाँ पर हाल मार्क कहीं दिया है तो यहाँ पर बी नंबर में दिया, आपका आंसर भी बी नंबर ही होगा। अगला क्वेश्चन है, बिहार का कौन सा क्षेत्र बाढ़ग्रस्त है? बिहार का कौन सा क्षेत्र बाढ़ग्रस्त है? ये दो बार क्वेश्चन रिपीट कर दिया तो इसका आंसर डी नंबर आपको पता ही होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भूपटल के नीचे दबे, भूपटल के नीचे का वह स्थल जहां भूकंप का जन्म होता है कहा जाता है। भूपटल के नीचे का वह स्थल जहां भूकंप का क्या होता है, जन्म होता है, तो उस हम लोग उस जगह को हम लोग क्या कहते हैं, अधिक केंद्र कहते हैं। आंसर बी नंबर। कृषि क्षेत्र, कृषि किस क्षेत्र के अंतर्गत आती है? कृषि किस क्षेत्र के अंतर्गत आती है? तो कृषि प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत ही आता है। आंसर आपका क्या होगा, ए नंबर। उनतालीस का आंसर क्या होगा, ए नंबर ही होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पर, अगला क्वेश्चन है क्या, अगला क्वेश्चन है चालीस नंबर, खनन किस खनि, खनन किस क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? खनन किस क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? तो खनन भी प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत ही आते हैं, ठीक है, या, याद रखना। और अगला क्वेश्चन है और अंतिम क्वेश्चन है, मानव पूंजी के प्रमुख घटक कितने हैं? मानव पूंजी के प्रमुख घटक कितने हैं? तो याद रखना मानव पूंजी के प्रमुख पांच घटक होते हैं। कितने होते हैं? पांच घटक होते हैं, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि यह क्वेश्चन आपको वीडियो को एक ही बार देखने से याद हो गया होगा, और यह भी मतलब हो सकता है कि इसमें से बहुत ऐसे प्रश्न हैं जो पहले से आपको याद होगा, और कितने छात्र होंगे जो इन सभी प्रश्नों को पहले से याद भी कर लिए होंगे, ठीक है। तो बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है। तो दोस्तों इसके बाद का वीडियो आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन का मिलेगा, ठीक है। तो मतलब को, को, कोई भी सब्जेक्ट हो सकता है, लेकिन आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन का वीडियो मिलेगा, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन का वीडियो मिलने वाला है, ठीक है। तो उस वीडियो को मिस मत कीजिएगा, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट और गेस किया गया ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, अगर उसको मिस कर देते हो तो आप समझ लीजिए कि आप बहुत ज़्यादा मिस कर दिए, ठीक है। ऐसे में हो सकता है कि आपको टाइम ना मिले, लेकिन आप कभी भी वीडियो जाकर देख लेना, ठीक है। इसके बाद का जो वीडियो आएगा उस वीडियो को ज़रूर देखना, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में। आप लोग एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिए दोस्तों।